इसी है। नहीं आगे कम कर दे समझो उन्नीस कर दे आगे।
फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में कोई इंट्रो नहीं, सीधा मैं पॉइंट पे आता हूँ। कई बार गर्मी के मौसम में क्या होता है कि bike, scooter, car, इनका जो Tyre है वो फट जाता है। तो आगे इस वीडियो में आपको एक बहुत ही सिंपल बेसिक सा ट्रिक बताने वाला हूँ, जो कि मैं अपनी गाड़ियों के Tyre में यूज़ करता हूँ, जिससे अगर आप फॉलो करोगे तो गर्मी के दिनों में आपका जो गाड़ी का Tyre है वो सेफ रहेगा और Tyre नहीं फटेंगे। वैसे गर्मी के दिनों में bike और scooter में और किन चीज़ों का ख्याल रखना है, इसके ऊपर मैं चैनल पर डिटेल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब फ्रेंड देखो, गर्मी के मौसम में क्या हो जाता है कि चूंकि टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो Tyre के अंदर में जो हम हवा डाल के रखते हैं, उन हवा का, उन एयर का एक्सपेंशन होता है। Tyre के अंदर में हवा की जो मात्रा है वो बढ़ जाती है और यहाँ पे बहुत सारे फैक्टर्स एक साथ कंसीडर होने लगते हैं, जैसे कि Tyre का कंडीशन कैसा है, Tyre किस ब्रांड का है, Tyre ट्यूबलेस है या फिर ट्यूब वाला है, रेडियल या नॉर्मल Tyre है, कितना पुराना Tyre है, कितना चल चुका है वो Tyre, किस गाड़ी में लगा हुआ है, कितना लोड उस पर पड़ता है, किन रोड्स पे वो गाड़ी ज़्यादा चलती है, लगातार कितना राइडिंग या ड्राइविंग होता है। इन सारे फैक्टर्स को देखते हुए Tyre के अंदर में गर्मी के दिनों में जो हवा का एक्सपेंशन होता है उसके वजह से भी Tyre कई बार फट जाते हैं। तो Tyre नहीं फटे इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। पहले गाड़ी के आगे Tyre की बात करते हैं, फिर पीछे Tyre की बात करेंगे। तो देखो, अगर हम एग्जांपल ले लेते हैं इस Scooter का, तो कंपनी के अकॉर्डिंग फ्रंट Tyre में यहाँ पे आपको 20 पीएसआई हवा भरानी चाहिए, लेकिन गर्मी के दिनों में आपको इतना हवा बिल्कुल भी नहीं भराना, Tyre फटने का चांसेस हो सकता है। करना क्या मैं आपको बताता हूँ। देखो, आपको ये करना है कि अगर छोटे Tyre हो Scooter वगैरह को, तो आपको एक या दो पीएसआई हवा कम भराना है। 20 कंपनी बोल रही तो आप 19 या 18 भराओ, और अगर बड़े Tyre वगैरह या bike वगैरह है तो दो से लेकर तीन पीएसआई हवा कम भराओ। कंपनी कह रही तीस, तो आप सत्ताईस या अट्ठाईस पीएसआई रखो। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि जस्ट आज ही मेरे साथ हुआ है। पेट्रोल भराने के बाद मुझे लगा कि Tyre में एक बार हवा को चेक करा लिया जाए और थोड़ा सा हवा कम कर लिया जाए क्योंकि गर्मी बढ़ चुकी है। तो मैंने उनसे कहा कि भाई आगे आप चेक कर लो और उन्नीस पीएसआई हवा कर दो। उन्होंने क्या किया कि बत्तीस मशीन में सेट था बत्तीस पीएसआई, उन्होंने उल्टा क्या किया कि फ्रंट Tyre में बत्तीस पीएसआई हवा को भर दिया मस्त। और मैंने उनसे कहा कि भाई कम करना था या चेक करना था, तो उन्होंने कहा कि आप खुद से कम कर लो। ऐसा अक्सर जब आप पेट्रोल पंप में फ्री हवा भराते हो तो होता ही है। मुझे रखना है उन्नीस, उन्होंने भर दिया बत्तीस, आप समझ लो कितना ज़्यादा हवा भरा चुका है। तो खैर मैंने बाहर से उसे चेक कराया, उसे सही करा लिया।
आगे भी तीस।
नहीं आगे कम कर दे समझो उन्नीस कर दे आगे। तीस से ज़्यादा ही देखा था फिर से दबाते हूँ।
तीस से ज़्यादा तक कम हो गया। कितना कर दें?
इसमें उन्नीस कर दे उन्नीस।
एक या दो पीएसआई हवा कम रहने से फ़ायदा ये हो जाता है कि जब गर्मी के दिनों में अंडर लोड Tyre के अंदर में हवा का एक्सपेंशन होता है, फिर भी हमें अपनी गाड़ी से बेहतर handling, stability, cornering, braking, road grip, traction, tread life और Tyre लाइफ बेहतर देखने को मिल जाता है। साथ ही अगर ऐसा हो जाए कि राइडिंग या ड्राइविंग के टाइम पे अचानक से Tyre में अगर वो कील वगैरह घुस जाए तो गर्मी के दिनों में जब एक्सपेंशन ज़्यादा हो तो कील घुसने के वजह से क्या होता है कि Tyre पंक्चर नहीं होते, कई बार Tyre एकदम से फट जाते हैं। Tyre में थोड़ा सा हवा कम रखकर इससे भी बचा जा सकता है।
अब अगर पीछे के Tyre की बात की जाए तो चूंकि पीछे के Tyre पर जो लोड है वो ज़्यादा रहता है आगे के Tyre के मुकाबले, तो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि जो पीछे का Tyre है अंडर लोड, वहाँ पे टेम्परेचर भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चाहे छोटा Tyre हो चाहे बड़ा Tyre हो, आप एक काम करो कि कम से कम दो पी एस I हवा पीछे के Tyre में आप कम रखो। अगर कंपनी रिकमेंड कर रही बत्तीस तो आप तीस रखो, अगर कंपनी रिकमेंड कर रही अड़तीस तो आप छत्तीस पी एस I रखो। तो इस तरह से जब आप आगे और पीछे के Tyre में एक दो तीन पी एस I इस तरह का, जैसा मैंने आपको बताया, हवा को कम रखोगे तो गर्मी के दिनों में जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा और ख़ास करके जब आप लंबे सफ़र पे हो, लगातार चला रहे हो, उस टाइम पे tires जो है, जैसा मैंने आपको बताया कि कंडीशन अंदर से भी बेहतर रहेगा, हैंडलिंग स्टेबिलिटी सब कुछ बेहतर रहेगा, रोड ग्रिप भी बेहतर रहेगा और Tyre फटेंगे नहीं। लेकिन उल्टा ऐसा हो जाए कि जो रिकमेंडेड उससे आप छः आठ दस पी एस I ज़्यादा हवा रखो, उससे क्या होता है वो एक्सपेंशन और ज़्यादा बढ़ जाता है, जो कि Tyre के ट्रेड्स को भी डैमेज करते हैं, Tyre का जो साइड वॉल होता है उससे भी डैमेज करते हैं। और कई बार जब रोड बहुत गर्म हो तो वहां पे Tyre फट भी जाते हैं, या छोटा मोटा अगर पंक्चर हो जाए किसी भी कील वगैरह की वजह से, तो उस वजह से भी एकदम से क्या होता है कि Tyre से हवा नहीं निकलता, उल्टा उस तेजी के वजह से क्या होता है कि Tyre ब्लास्ट कर जाता है। तो उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.